ऐसा एंकाउंटर जो शायद पहली बार देखने को मिला बदली की ऐसी सनक पहली बार देखी देश ने ऐसी नफरत पहली बार देखी आज सुबह मुंबई के कुरिया इलाके में जो कुछ हुआ वो किसी आक्शन फिल्म से कम नहीं था एक हाथियार बन नौजवान बस में लो ये तमन्चा भी कोई खिलावना नहीं है इस तस्वीर में हर चीज असली है जिहां ये एक शक्स के दुस्साहस का असली वीडियो है ये पुलिस एंकाउंटर का लाइब वीडियो है 15 मिनट का संतनी खेज एंकाउंटर सुबा के करीब साहे नौ बज़े पुरला के बैल बाजार में हुआ ऐसा संसनी खेज बाक्या जिसमें फूले देख की छट्टों दिया ये है रूप नंबर 335 की डबल टेकर बस बस अंधेरी से सुबा करीब साहे 8 बज़े पुरला के लिए खुले थी करीब 9 बज़े जब बस साखी नाथा पहुँची तो यहीं बस के पश्टनों पर सबार हुआ ये नौ ज़वान नाम है राहुल राज और ये रहने वाला है पत्ना का करीब 9 बज़ कर 10 मिनट ये बस जैसे ही पुरला के बैल बाजार पहुँची चश्मतीदों के मुताबिक राहुल अपनी सीट से खड़ा हो गया वो तमंचा निकाल कर ठंकाने लगा उसमें साफ साफ कहा कि इसकी मुशाफिरों से कोई दुश्मनी नहीं वो सिर्फ राज ठाकरे से पात करना चाहता है वो बार बार खंड़कर से बोबाइल बाज़र खा था मौकाए बार दाट से पुलिशों की महस पचास मीटर दूर है जब ये ड्रामा चल रहा था तभी बस के ड्राइवर ने दी पुलिस को इतला नौबचकर 27 मिनट पर पुलिस थी बस नमबर 332 के पास पुलिस के पहुंसे ही राहुल ने बस के बाहर दो परचिया फेकी रहुल ने दस रुपए के नोट पर लिखा था मुझे राज ठाकरे को मारना है और दूसरी परचिय पर लिखा कि मुझे मेडिया और पुलिस कमिशनर से बात करनी है पुलिस का दावा है कि जब वो वहां पहुंची तो बस के थी पर फायरिंग की आवास आई रहुल ने खिड़की से जमीन की तरफ फायरिंग की ये दिखाने के लिए कि उसके पास असली हथियार है रहुल की फायरिंग पर पुलिस में हवा में दो फायर की जवाबी फायरिंग से रहुल घबरा गया घबराहट में उसमें भी हवा में दो राउन फोलिया चलाई पुलिस का दावा है कि सिफ फारिंग में एक शक्स हुआ जखमी राहुल की घबराहट की कहानी ये तस्वीरे भी बया कर रहे है देखिए इन तस्वीरों में वो बस में इधर से उधर भाग रहा है वो डर कर बस के खिड़किया बंद कर रहा है वो रह रह कर खिड़की से हथियार निकाल कर गोली मारने की धमकी दे रहा है चश्मदीरों के मताबिक वो बार बार यही कहता रहा राज ठाकरे से बात कराओ और इसके बाद वो डर कर बस की उपरी मन्जिल पर भी पहुँश गया इस बेच पुलिस ड्राइविंग सीट की तरफ से छिपते छिपाते पिछले दरवाजे से अंदर खुशी और राहुल पर फाइरिंग शिरू करती राहुल को तीन भोडिया लगी और उसकी मौत हो गई एंकाउंटर के तुरंट बाद आला पुलिस अफसर पहुच गए अपने साथेयों की तीथ ठप ठपाने के लिए लेकिन जिस अंदास में 15 मिनट का ध्रामा चला उसमें कई सवाल भी छोड़ दिये है राहुल की खबराहत और उसकी हरकत गवाह है नो सिखिये पनकी ऐसे में उसे पकरने की बजाए मौत के खात उतारना क्या जरूरी था